नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सोजस सारान्स के स्कलास में इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजस्तान का current affairs जिसका अधार होता है राजस्तान सरकार की सोजस्पत्री का शुरूआत करते है हेरलाइन्स के साथ सबसे पहली जानकारी प्रदेश में 104 रूप से हो रही टीवी दवाओं की आपूरती मुख्य सचिब ने नई दिली के बिकानिर हाउस में अधिकारियों के एक बैठक ली जिसमें राइस्थान से सम्मन्न जो अधिकारी थे वो यहां शामिल हुए है अगली जानकारी प्रदेश की 30,000 से अधिक माइस होंगी हरी भरी दरसल खान विभाग एक व्रक्षारोपन कारेकरम चला रहा है अब खान विभाग की जहां जहां खान है जहां जहां माइनिंग शेत्र है साथ के साथ जो भी इनके कार्याल हैं वहां सभी ब्रक्षा रोपन का एक कारिक्रम चलाये जाएगा और इसमें लगभग 5 लाक पौधे लगाये जाने का लक्ष निर्धारित किया गया है कुछ समय पहले हमने देखा था कि ऐसा ही एक कारिक्रम चिकित्सा विभाग ने भी शुरू किया है आज हम चिकित्सा विभाग का वो कारिक्रम और साथ ही खनिन विभाग का ये कारिक्रम दोनों एक साथ देखेंगे अगली जानकारी है राजीव का की जला एवं ब्लॉक इस तरिये समीक्षा बैठक इसके बाद है समर कंटिंजेंसी के तहत स्वीकृत कारियों को 31 मई तक पूरा करें शासन सचिबने सा कहा और राजिस्थान लोक से वायोक से समाचार जहां कैसारी परिक्षा है संपंद की गई है इसके बाद आगे है विक्सित राजिस्थान टाइम लाइन के अनुसार तै करें लक्ष ये 2037 के एक टाइम लाइन दी गई है कि 2047 यानि कि आजादी के 100 वर्ष के बाद 2047 तक देश की तश्वीर क्या होगी और उसमें ही राजिस्थान तब कहां होगा इसके लिए विक्सित राजिस्थान लक्ष पर काम किया जा रहा है सेक्षनिक एवम थेरपिक संबलन के लिए MOU यानि की समझोता पत्र हस्ताक्षरित किया गया है अब इसमें एक पार्टी है राजिस्थान स्कूल सिक्षा परिशद और दूसरा पक्ष है अरावली संस्थान इन दोनों के मध्धे एक समझोता पत्र हस्ताक्षरित किया गया है मिलावट के खलान राजिस्थान में अभियान जारी है आगी जानकारी है राज की छात्रा वासों में प्रवेश के लिए उनलाई आविदन 30 जुलाई तक हो सकेगा और राजिस्थान लोग से वायुक से समाचार जहां वरिष्ट अध्यापक परिक्षा के अत्रिक्त विचारित सूची के अभियरतियों को अंतिम अफसर तिया जा रहा है इसके बाद हमारा इंडेक्स आज काम की तीन मुख्य जानकारिया है एक्जाम के लिहाज से जो महत्पूर्ण है पहली राजस्थान स्कूल सिक्षा परिशाद एवं अरावली संस्थान के मद्दे MOU यानि की Memorandum of Understanding समझोता पत्र दूसरा है खनन विवाग का व्रक्षा रोपन अभियान और तीसरा जो पहले एक दिन यूज में था हरी वन व्रक्षा रोपन अभियान ये खनन विवाग का अभियान है ये चिकित्सा विवाग का अभियान है दोनों को आज एक साथ पढ़ेंगे शुरुआत सबसे पहले राजस्थान स्कूल सिक्षा परिशद एवं अरावली संस्थान के मद्धे MOU MOU वाले कोश्चन खूब पूछ जाते हैं राजस्थान के करेंट अफिर्स में तो आपको धियान रखना है किन किन के बीच में MOU हुआ है और किस लक्ष को आधार बनाते हुए MOU किया गया है एक पक्षकार है राजस्थान स्कूल सिक्षा परिशद दूसरा पक्षकार है अरावली संस्थान इनके मद्धे MOU हुआ है जो स्पेसल चैल्ड है जो विशेश आवश्यक्ता वाले बच्चे है इनके सैक्षनिक एवम थेरपिक संबलन के लिए ये समझोता पत्रहस्ताक्षरित किया गया है अब इसके अनुसरा क्या होगा जैपुर एवम उदैपुर जिले में जो संचालित स्टेट मॉडल रिसोर्स के इंदर है यहाँ पर कुछ संसाधन मानव संसाधन इनको उपलब्ध कराए जाएंगे अगली जानकारी है खननन विभाग का व्रिक्षा रोपन अभियान अब जैसा आप पता है आप सभी को की मानसुन सीजन आने वाला है और इस सीजन में व्रिक्षा रोपन करना सबसे सही रहता है क्योंकि एक वाई व्रिक्ष लगाने के बाद उसके फल्लें फूलने के यह सबसे सही रितु मन जाती है यही व्रक्षा जो मानसुन सीजन है अब इसमें राजस्थान के अलग-अलग विभागों ने व्रक्षा रोपन अभियान शुरू किये हैं कुछ दिन पहले हमने देखा था कि चिकतसा विभाग का एक हरीवन व्रक्षा रोपन अभियान है पांच लाख पौधे लगाने का लक्षे निर्धारित किया गया है पौधी किस तरह के होंगे पौधे होंगे जाद तर चायादार और फलदार साथ ही जो सभी विभाग ये कारियाल ने हैं वहाँ एक एक अधिकारी को भी इस काम की देखरे के लिए जिम्मेदारी दी अब इसमें जो राजिस्थान सरकार के चिकित्सा संस्थान है वहाँ एक लाख पौधे लगाए जाने का लक्षे निर्धारित किया गया है आपके दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि चिकित्सा विभाग एक लाख पौधे लगा रहा है जबकि खनन विभाग पांच पांच लगाएगा एक तो जो खान है उनकी जहां जा तो खान वला जो एरिया है दूसरा खनन विभाग के जो विभाग ये कार्याले हैं इस तरह से भूमी का शेतरफल खनन विभाग के अंतरगर जादा आता है इसलिए वहां पांच लाग पोदे लगाए जाने का लक्ष रखा गया है चिकितसा विभाग में जो केबल विभाग ये कार्याले हैं जो संस्ता हैं वहीं पोदे लगाए जा सकते हैं चिकित्सा विवा के पास खान विवा की तरह बहुत बड़ा एरिया शेत्रफल के साब से उसके अंडर में नहीं आता है इसलिए यहां एक लाग पोदे लगाने का लक्ष रखा गया है यह कारेकरम कब से कब होगा? एक जुलाई से शुरू होकर 31 जुलाई 2024 तक चलेगा जिसमें सामुदाइक स्वास्तकेद्र साथ ही इससे निशले स्थर के अगर जो चिकित्सा संस्थान है यह है CHC और इससे नीचे स्थर के अगर संस्थान है पीश सी बगेरा वहाँ पांच और यदिश से उपर के संस्थान है तो वहाँ प्रतीक संस्थान में दस पौधे लगाई जाएंगे इस प्रकार प्रदेश में कुल चिकित्सा विभाग के अंतरकत एक लाग पौधे लगाई जाने का लक्षे रखा गया है यहाँ भी फलदार और च्छायदार रख्षों को चेहन किया जाएगा साथ ही पौधार उपन के पांच वर्स तक उनके रखरकाप की जिम्मेदारी उसी संस्थान की होगी अभियान के क्रियानवेन के लिए 11 चिकित्सा संस्थानों को हरीवन मित्र के रूप में राजिस्तर पर सम्मानित भी किया जाएगा आज का अभ्यास प्रशन विशेश आवशक्ता वाले बच्चों के सैक्षनिक एबम थेरपिक संबलन हेतु राजस्थान स्कूल सिक्षा परिशद ने निमलिखित में से किस संस्थान के साथ M.O.E.U किया है आपके उप्षन है वेदान्त अरावली सक्षम या फिर पाठशाला क्या होगा इसका से ही उत्तर वो आप बताएं कमेंट्स में आप मिलते हैं कल अगली नियुज के साथ अगली क्लास में